हेलो माई दियर जेंट्स, आज मैं क्लास सेकेंड के बच्चों को चेतर सेवंचिन पढ़ाने जा रही हूँ, चेतर का नाम है गुरु भग छात्र, आपका पेज नंबर है 90-91, तो बच्चों आज हम लोग ऐसे छात्र के बारे में पढ़ेंगे, जो गुरु का बहुत ही बड भग था, और उस छात्र का नाम क्या था, मैं आप लोग को बतला दे नहीं हूँ, श्वामी दयानन्द, उस छात्र का नाम था, जो गुरु का बहुत ही बड़ा भग था, इसलिए इससे का नाम गुरु भग छात्र दिया गया है, तो सबसे पहले आपको सब्द और और अर् जंड मीन सोता है सजा, कष्ट मीन सोता है दुख, प्रसिद्य मीन सोता है मशुष, और महापुरुष मीन सोता है महाम बेटी, महाम बेटी वो महापुरुष इसलिए कहा जाता है कि वे कुछ ऐसा कर जाते हैं जिससे उनका नाम इस देश में अमर हो जाता है, दुनिया अमर उनकी कित्री अम्मर हो जाती है इसलिए उन्हें महापुरुष करते हैं तो बच्चों अब हमें कहानी स्टार्ट करने जारी हूं आप लोग इसको ध्यान से सुनेंगे और रिडिक करेंगे क्योंकि बहुत ही मस्ट है 150 वर्स से अधिक पुरानी बात है मत्रा में बुद्धा बिखती रहता था और बिल्कुल अंधा था पर था बड़ा बिद्वान यह जेर सब वर्स पहले की कहानी है आज की कहानी नहीं है कि मत्रा में एक बुद्धा बिखती रहता था जो अंधा था लेकिन बहुत ही बड़ा बिद्वान था और आपनों पुछें कैसे बिद्वान था अंधा होते विए बिद्वान कैसे था तो गौड गिफ्टेड है ममान की किपा से अंधा भी सब देख सकता है और लंगरा भ करते थे ठीक बुद्धे अ मंब गुद्धय में होते हैं आउटी कि बखुटी सारे सिकेर सस्हात बदों थे और सबया बच्चे जो सरसा होते हैं एक बबचि किुता आपकुत करते Auch tiphern ने लिए अचानक पर प्रूडे के धेर पर पढ़ा पर पढ़ते हैं गुरुजी अत्य प्रोधित हो गये पूछा यह कुड़ा किसने डाला है एक दिश्ची बात है वह अंदे गुरुजी घर से बाहर तुटी से बाहर लिकले तो पूड़े पर पढ़ गया पर पढ़ने से बहुत ही कुड़े किसने रखा आप देखिए एक गुरुजी के पास आया श्री चुका पर उसने कहा गुरुजी आज मुझसे भूल हो गई जाडू लगाने के बाद मैं कुड़ा नहीं ठा सका मुझे छमा की जिए तभी एक ठात आया और उसने कहा कि गुरुजी आज मैंने पाया तो आप मुझे स्मा कीजिए लेकिन गुरुजी का गुस्ता इतने परसांत नहीं हुआ उन्होंने छड़ी से उस हांत को जीव भर पर पीटा वह चाड़ चुपचा खड़ा रहा थोड़ी देर बाद गुरुजी हांत रिवे चले गए लेकिन इतना सुनने के बादि अब उतना पीटने के बाद भी वर्जाक्र गुरुजी का गुरुजी का गुरुजी मुझे भूल हुई थी अब उतना पीटने के बाद भी वर्जाक्र गुरुजी के पास गया और कहा कि गुरुजी आपको मेरे खालन आपको बहुत तकलीफ हुई कस्ट हुआ आपका जो है शरी बहुत हाथ पर दुखता होगा लागे मैं आपके हाथ पर को दबादू क्योंकि मैंने गलती किया था और आपने मुझे दढ़ दिया दढ़ के लिए मुझे कोई इत्राज नहीं है कोई नराजगी नहीं है मुझे दुख इस बात का है कि आपका हाथ पर दुखता होगा लागे मैं आपके हाथ पर को दबादू देखिए कैसा अचा तो था आपको कुछ आराम पहुचेगा गुरुजी ने कहा कि देखो मुझे बहुत बुढ़ा आगा था नियुक को बहुत कस्थ होता होगा बहुत चोट लगी है मुझे इस बात की असुमस है। गुरुजी मेरा सवरी तो कठोर है, इस थोड़ी सी चोट को सहलेगा, लेकिन मुझे दुख है कि मेरे कारण आपको कष्ट हुआ, यह कहा कर छाथ गुरुजी के हाथ पर दबाने लगा, और ने छाथ आचर से उनकी उर्दे से लगे, क्या हुआ, गुरुजी से मेरा सवरी त गुरुजी का हाथ पर दबाने लगा, और जब वह ऐसा करने लगा, तो सारे छाथ जो थे वहाँ पर वे आचर से उनकी बच्चे को उस हाथ को दिखने लगे, बच्चों जानते हो यह गुरु और सिश कौन थे, यह गुरु श्वामी बिर्जानंद जी और सिश्वामी दय लेकिन बहुत ही ग्यानी थे। बहुत जानकार थे और सिश यह दियानंद स्वर्शती जी थे। स्वामी दयानंद स्वर्शती के नाम से भी जाने जाते हैं। जो भी है सब पिश्वर का दिया हुआ है इसलिए किसी को छोटा मत समझो इस्त्रियों का आदर करो सभी को सिख्षित करो और धूम पर विश्वास नहीं करो धूम इंसान को बहुत ही बुरा हाल कर देता है बहुत बत्तर इस्तिति बना देता है इसलिए धूमी लोंगों से दूर रहो कि यहां तक कि पत्थर मुर्थी को भी नहीं मांते थे पत्थर पुजाइबhews नहीं करते थे और सक्थी परफा को भी इन्होंने समात किया इस तरह से इनुह है देश के लिए समाथ के लिए बहुतраш कुछ किया स्वामि दयानदन ने देश में फ़ाइ अनेक बुराई्यों को मिटाया इनके बारे में तुम आगे चलूकर बढ़े हो पढ़ोगे देखे इन्होंने स्वामि दयानन ने देश में अनेक बुराईएं को समात किया इस बुराई तो एह है कि सब से पहले स्थी पर्था थी अगर किसी का तो पत्नी को जिंदा ही जला दिया जाता था इस बात का स्वामिक द्यानन्न ने बहुत ही बिरोध किया और इस पर्था को उन्होंने समात करा आगे आप जब कि द्वारा चला जाएगा आपने पोपी को अपने फियर पोपी को कंप्लीट करें और साथे साथ पढ़ाई जादी रखें मन से पढ़ें अपने सिलेबस को कंप्लीट करें और दो चार चेप्टर जो बाती है उसको भी मैं पढ़ाऊंगी आप इतने ही सब्दों के साथ मैं मैं बाली तो बिलाम देती हूँ धन्यवाद इस्वेंस